जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों, आज हम कुत्तों से जुड़े कुछ शगुन और अपशगुन के बारे में बात करेंगे। वैसे दोस्तों, काफी पशु पक्षी सदैव से ही मनुष्यों के मित्र रहे हैं। इनमें से कुछ पशु पक्षी तो मनुष्यों के काफी करीब हैं और इन्हें पाला भी जाता है। कुछ पशु आर्थिक लाभ के लिए पाले जाते हैं तो कुछ शौकिया तौर पर पाले जाते हैं। कुत्ता भी एक ऐसा ही प्राणी है जिनमें से दोस्तों, जिसे शौकिया तौर पर पाला जाता है और कुत्ते बहुत वफादार होते हैं दोस्तों, और ये घरों की रखवाली भी बड़ी बखूबी से करते हैं। हमारे हिंदू धर्म में पशु पक्षियों को लेकर शगुन और अपशगुन की कई मान्यताएं प्राचीन समय से चली आ रही है और हमने आपको ये कई वीडियो में भी बताया है कई पशु पक्षियों को लेकर, तो इनमें से कुछ मान्यताएं कुत्तों से भी जुड़ी है दोस्तों। कुत्तों को शगुन और अपशगुन का रत्न कहा जाता है क्योंकि कुत्ता इंसानों के काफी करीब रहता है दोस्तों। तो आइए जानते हैं कुत्तों से भी जुड़े कुछ शगुन और अपशगुन के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर एक, शगुन शास्त्र के अनुसार कुत्ता यदि अचानक धरती पर अपना सिर रगड़े और यह क्रिया बार-बार करे तो उस स्थान पर गड़ा धन होने की संभावना होती है दोस्तों। नंबर दो, यदि यात्रा करते समय किसी व्यक्ति को कुत्ता अपने मुख में रोटी या पुड़ी या कोई भोजन लाता दिखाई दे तो उस व्यक्ति को धन लाभ होने की संभावना काफी बढ़ जाती है दोस्तों। नंबर तीन, जिसके घर में कोई कुत्ता बहुत देर तक कोई आसमान, गोबर या मांस मच्छी विष्ठा देखता है तो उस मनुष्य को सुंदर स्त्री की प्राप्ति और धन का लाभ होने के योग बनते हैं बहुत जल्द दोस्तों। अब बात करते हैं नंबर चार, यदि किसी रोगी के सामने कोई कुत्ता अपनी पूंछ या हृदय स्थल बार-बार चाटे तो शगुन शास्त्र के अनुसार बहुत ही जल्दी उस रोगी की मृत्यु होने की संभावना बढ़ जाती है दोस्तों। नंबर पांच, यात्रा के लिए जाते हुए यदि कोई कुत्ता बाईं ओर संग संग चले तो सुंदर स्त्री और धन की प्राप्ति हो सकती है। यदि दाहिनी ओर चले तो चोरी या किसी प्रकार से धन हानि की सूचना भी दे जाता है दोस्तों। अब बात करते हैं नंबर छह की। यदि किसी जुआरी को जुआ खेलते जाते समय दाईं ओर कुत्ता मैथुन करता मिले तो उसे जुए में अत्यधिक लाभ होने की संभावना भी बढ़ जाती है दोस्त। अगर ऐसा हो तो समझ जाइए। नंबर सात, यदि किसी स्थान पर बहुत से कुत्ते एकत्रित होकर भौंके तो वहां रहने वाले लोगों पर कोई बड़ी विपत्ति आती है या फिर वहां के लोगों पर भयंकर लड़ाई या झगड़ा होने की संभावना भी बढ़ जाती है दोस्त। तो इस तरह का हो तो वहां पर एकत्रित ना हो जाकर। अब बात करते हैं नंबर आठ की। भोजन करते समय यदि कोई कुत्ता आपके सामने आकर अपनी पूंछ उठाकर सिर को हिलाता है तो वह भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि वह भोजन करने से रोगी होने की संभावना काफी बढ़ जाती है दोस्तों। अब बात करते हैं नंबर नौ की। यदि किसी यात्री को देखकर कुत्ता भय से या क्रोध से घुर्राता है अथवा बिना किसी कारण से इधर-उधर चक्कर काटे तो उस यात्रा करने वाले को धन की हानि हो सकती है। अगर आप भी किसी के घर पर जाएं और कुत्ता कोई सा ऐसा करे, इस तरह की हरकत करे, तो आप अपने धन से संबंधित थोड़ी सावधानी बरतें। अब बात करते हैं नंबर दस की। यदि कुत्ता बाएं घुटने को सूंघते हुए दिखे तो धन प्राप्ति हो सकती है तथा दाहिने घुटने को सूंघता दिखे तो पत्नी से झगड़ा भी हो सकता है और बाईं जांघ को सूंघे तो स्त्री से समागम और दाईं जांघ को सूंघे तो मित्र से बैर होने की योग भी बन जाते हैं दोस्तों। ये कुत्ते हैं और हमारी एस्ट्रोलॉजी कहती है, वास्तुशास्त्र कहता है, इस तरह के योग बनाता है। वास्तुशास्त्र में सब कुछ लिखा है दोस्तों, भंडार पड़ा है इस तरह के ज्ञान का। आइए अब बात करते हैं नंबर ग्यारह की। यदि किसी व्यक्ति की चारपाई के नीचे घुसकर कुत्ता भौंकता है तो उस चारपाई पर सोने वाले को रोग और मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। नंबर बारह, यदि कुत्ता पेड़ के नीचे खड़ा होकर भौंकता है तो ये वर्षा काल में अच्छी वर्षा का संकेत दे जाता है। अब बात करते हैं नंबर तेरह की। यदि कुत्ता अपनी जीभ से अपने दाहिने अंग को चाटता है तथा खुजालता है तो ये कार्य सिद्धि की सूचना है। यह अपनी जीभ से पेट को छूता हुआ दिखाई दे तो बहुत लाभ होता है दोस्तों, काफी लाभ होता है। अब बात करते हैं नंबर चौदह की। किसी किसान को हल ले जाते हुए रास्ते में यदि कुत्ता बाईं ओर मिल जाए और फिर घर आते समय दाहिनी ओर मिले तो, तो उसकी उपज अच्छी होती है दोस्तों। ये पहले ही अंदाजा लग जाता है किसान को चार महीने पहले कि फसल किस तरह की पकेगी और क्या लाभ होगा उससे। तो दोस्तों ये थे कुत्तों से जुड़े कुछ शगुन और अपशगुन की जानकारियां। और आप इस तरह की और भी जानकारियां प्राप्त करना चाहते हैं तो कृपया हमारे Samadhan Plus चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आप तक आसानी से इसी तरह की और भी वीडियो और जानकारियां पहुंचा सकें। और दोस्तों यदि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो कृपया लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। धन्यवाद। जय श्री राम।